समाजवादी तो अब की साफ हो जाएगी विधानसभा बाबागंज है उत्तर प्रदेश से, क्या कहते हैं उसका खटिया खड़ी बिस्तरा गोल हो जाएगा।
अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं सुशील भाई को बहन जी के लिए खून भी देकर इनको विजयी बनाएंगे।
इस समय हम मौजूद हैं विधानसभा बाबागंज में। यहाँ पे प्रत्याशी जो है BSP के सुशील गौतम जी हैं। आज खटवारा गांव में हैं और आज ही दस तारीख है, आज ही मतदान का पहला दिन है। तो आइए बात करते हैं किस तरह से जो है पहले चरण का मतदान है, किस तरह से पड़ रहा है, इनको क्या लगता है और यहाँ का क्या माहौल है, क्या माहौल है और मतदान भी आज पड़ रहे हैं, क्या कहेंगे?
आदरणीय बहन कुमारी mayawati जी के उत्तर प्रदेश में जब से रैली शुरू हुई है, पूरा उत्तर प्रदेश में बसपा मय हो गया है। आज पहले चरण का चुनाव है। पहले चरण के चुनाव में नब्बे परसेंट सीट बहुजन समाज पार्टी के खाते में जा रही है। और बाबागंज में जब से आदरणीय बहन कुमारी mayawati जी का आदेश हुआ है, हम लोग नामांकन कर चुके हैं, सारे कुछ फाइनल हो गया है। पूरे ज़मीनी स्तर पे सारे विधानसभा के कार्यकर्ता ज़मीनी स्तर पे सर्व समाज के लोग लगे हुए हैं, सर्व समाज के बीच में जा रहे हैं, सबका आशीर्वाद मिल रहा है। सर्व समाज की जनता का हम अपनी तरफ से, अपने पदाधिकारियों कार्यकर्ताओं की तरफ से सबका आभार प्रकट करते हुए, क्योंकि बाबागंज की जनता एकदम मूड बना चुकी है कि बाईस में बाबागंज में बदलाव होना है और बहुजन समाज पार्टी लगभग एक लाख से ज़्यादा वोट बहुजन समाज पार्टी पाने जा रही है बाबागंज विधानसभा में।
ब्राह्मण समाज को पचास परसेंट का जो है अधिकार दिया गया, क्या लगता है ब्राह्मण समाज को आपको वोट मिल रहा है?
ब्राह्मण समाज बाबागंज में लगभग नब्बे परसेंट वोट बहुजन समाज पार्टी को करने जा रहा है, क्योंकि जितने भी कैंडिडेट आए हैं, चाहे वो भाजपा के कैंडिडेट हों, सपा के हों, अन्य दल के कैंडिडेट, सारे बाहरी कैंडिडेट हैं और ब्राह्मण समाज का बहुत अच्छे से आशीर्वाद मिल रहा है, दिल से आशीर्वाद मिल रहा है। ब्राह्मण समाज का आभार प्रकट करते हैं। ब्राह्मण समाज के साथ साथ मुस्लिम समाज और अन्य समाज के जो भी लोग हैं, सर्व समाज।
मुस्लिम समाज और दलित समाज BSP का कोर वोटर माना जाता है और भाजपा बार बार चिल्ला रही कि अब दलित मुस्लिम जो है भाजपा के साथ है।
बाबागंज की तस्वीर दूसरी है, यहाँ बदलाव की पूरा मूड जनता बना चुकी है और बहुजन समाज पार्टी एक लाख से ज़्यादा वोट पाने जा रही है और बहुजन समाज पार्टी की विजय होगी।
और उधर देखा जाए तो सपा से प्रत्याशी गिरीश पासी जी हैं बाबागंज से, क्या फ़र्क पड़ेगा आपको पासी समाज के लिए?
सपा ने चूँकि सपा चूँकि बाहरी कैंडिडेट हैं, जनता के बीच में इसके पहले भी वो चुनाव लड़ चुके हैं, लोकसभा का चुनाव लड़ चुके हैं, इसकी वजह से दो तीन चुनाव जनता उनका देख चुकी है। और जो बाहरी कैंडिडेट रहते हैं और चुनाव लड़ने के बाद जो है कार्यकर्ताओं को छोड़ के चले जाते हैं। पिछले भी हमारे पा, हमारे पार्टी की तरफ से बाहरी कैंडिडेटों को टिकट मिला मिल गया था, जिसकी वजह से जनता का आशीर्वाद पूरी तरीके से नहीं मिल पाया था, इसलिए अब की हम लोग लोकल यहीं के रहने वाले, यहीं पैदा हुए हैं, जनता का पूर्ण रूप से सहयोग मिल रहा है और बहुजन समाज पार्टी जीतने जा रही है।
BSP प्रत्याशी सुशील गौतम जी हैं आपके यहाँ से, तो किस तरह से जिताने की कोशिश करेंगे?
आप राजू मिश्रा जी।
हम लोग पूरा प्रयास कर रहे हैं ब्राह्मण समाज की तरफ से कि हमारा प्रत्याशी कम से कम यहाँ जो है लंबी लीड लेके यहाँ से विजयी हो और यही पूरे ब्राह्मण समाज से हम लोग आह्वान कर रहे हैं कि आप लोग जो है BSP में जो है सतीश मिश्रा के तत्वाधान में वोटिंग करें।
तो क्या ब्राह्मण समाज केवल सतीश चंद्र मिश्रा को देखकर वोटिंग करता है या बहन जी को देखकर वोटिंग करता है?
नहीं, सब दोनों को देख के करते हैं, बहन जी के देख के भी करते हैं और सतीश मिश्रा के साथ भी रहते हैं।
चलिए, आप सुशील गौतम जी आपके यहाँ से प्रत्याशी हैं, तो आपके विधानसभा से हैं, तो कैसे सपोर्ट कर रहे हैं आप?
सबसे पहले मैं तो मीडिया को धन्यवाद देना चाहता हूं, जो कि आज बाबागंज में पहली बार हमें मौका मिला कि हम लोगों को दिखाने के लिए। आज तक बसपा के लिए जितने भी हैं सब दबा के रखते हैं, तो हम लोग मुस्लिम समाज से सती माननीय सुशील भाई को दिलो जान से लगे हुए हैं। यहाँ मुस्लिम समाज काफ़ी संख्या में सुशील भाई के साथ है और माननीय बहन जी ने जो भी मुसलमानों के लिए कर दिया आज तक किसी सरकार ने नहीं किया। उन्होंने मुस्लिमों के लिए अरबी फारसी विश्वविद्यालय बनवाया, कन्याओं के लिए सर्व समाज को उनकी सरकार में पच्चीस हज़ार रुपये एक साइकिल, जो कार्य बहन जी ने किया आज तक किसी दल के लोगों ने नहीं किया। इसलिए हम लोग बहन जी को अपना नेता मानते हैं, बहन जी के साथ पूरी तरह लगे हुए हैं। माननीय सुशील भाई को अपने दिलो जान से, अपने पैसे से, अपनी ताकत से पूर्ण रूप से जितना हमारा अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं सुशील भाई को बहन जी के लिए खून भी देकर इनको विजयी बनाएंगे।
यहाँ पे सर्व समाज के लोग हैं, और चाहे पाल समाज से हों, सर्व समाज से, चाहे ब्राह्मण समाज से हैं, तो जो है पाल समाज से हम बात करने की कोशिश करेंगे। क्या कहेंगे पाल समाज से हैं?
जी, हम पाल समाज से आते हैं और धनगर समाज से। बहुजन समाज पार्टी जो कि बाबागंज में पहली बार जो और अन्य अन्य दलों से हटके पाल समाज को माननीय बहन जी के नेतृत्व में बहुत बहुत सारा मौका मिला है राजनीति में हिस्सेदारी और भागीदारी के लिए। इस तरह से हमारा धनगर समाज एकजुट होकर बाबागंज में संपूर्ण वोटों के साथ माननीय सुशील गौतम जी को विजयी बनाने का प्रयास करेंगे।
पाल समाज भी जो है समाजवादी पार्टी की तरफ दिख रहा है।
नहीं, कहीं नहीं दिख रहा, वो तो एक मनगढ़ंत कहानी चल रही है जो कि अभी अभी देखा गया तो पाल समाज को कहीं भी देखा जाए तो कहीं एक दो टिकट मिले हैं, वो एक मोहरा बनाने के लिए, जैसे पाल समाज को वोट लेने के लिए। सभी दल ने अपना अपना दांव खेला है, लेकिन ऐसे में माननीय बहन जी ने उन्नीस टिकट दे के, जो गर्व की बात है पाल समाज के लिए, तो पूरा उत्तर प्रदेश हर एक सीटों पर पाल समाज BSP को वोट करेगा। जय भीम, जय भारत।
पासी समाज को लेकर लगातार जिस तरह से सोशल मीडिया पे लिखा जाता है कि सत्तर परसेंट पासी समाज जो है समाजवादी पार्टी के साथ में है और पासी समाज से हमारे साथ में जो है श्रीनाथ जी हैं, क्या कहेंगे, ये बात सही है कि नहीं सही है? सत्तर परसेंट जो है समाजवादी के साथ में है पासी समाज।
समाजवादी तो अब की साफ हो जाएगी विधानसभा बाबागंज है उत्तर प्रदेश से, क्या कहते हैं उसका खटिया खड़ी बिस्तरा गोल हो जाएगा। इसलिए कि हमारे यस्सी बिरादरी के लोगों के साथ इतना अत्याचार समाजवादी अखिलेश ने किया है, उतना किसी सरकार ने किया नहीं है। और बहन जी के नेतृत्व में सर्व समाज के लोगों को और सभी बहन को जो सुरक्षा रक्षा मिला है और जो भी क्या कहते हैं स्कीमें चली थी वो हर घर में पहुंची हैं और पासी समाज पूर्ण रूप से बहन mayawati जी के साथ है। और विधानसभा बाबागंज की बात करूं तो यहां से 32 से 35 नहीं अब की चालीस हज़ार वोटों से लीड कराऊंगा सुशील भाई जी को।
बसपा में काफ़ी युवाओं की जो है मांग है, तो युवा व्यक्ति से बात करेंगे, क्या कहेंगे युवा, क्या कहना चाहते हैं?
सुशील गौतम जिंदाबाद, बहन कुमारी mayawati जिंदाबाद।
अ, युवाओं से बात करने की कोशिश करेंगे और बहुजन समाज पार्टी में युवाओं की मांग है, तो क्या कहेंगे आप युवा हैं?
अ, मैं ये कहना चाहूँगा कि जो सरकार है निरंतर वो है, सपा बसपा ये हर चीज़ बनती रही है, आप देख रहे हैं। इस बार यहाँ बाबागंज की जो जनता है वो एक्सचेंज चाहती है, बदलाव चाहती है, इसलिए हमारे आदरणीय सुशील भैया जी को अब की बार पूर्ण बहुमत से जिताया जाएगा और पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई जाएगी।
यहाँ जनसत्ता दल के विधायक हैं, तो उनको टक्कर कैसे देंगे?
हमेशा तीस पैंतीस साल से वो लोग यहाँ पे विधायक हैं और आज अब की 2022 में पहली बार हुआ है कि वो जनसत्ता अकेले चुनाव लड़ रही है, नहीं तो सपा से गठबंधन होता था। और ऑलरेडी सपा सा गठबंधन टूटने की वजह से, सपा अलग चुनाव लड़ने की वजह से, वैसे भी साठ सत्तर अस्सी हज़ार वोट पाते थे, सपा के अलग होने से वो चालीस हज़ार वोट पे आ गए। और बहुजन समाज पार्टी 2007 में चुनाव लड़ी थी और यहाँ मात्र जब सपा और जनसत्ता दोनों का गठबंधन होकर चुनाव लड़े थे तब छः सात हज़ार से वोट बहुजन समाज पार्टी हारी थी। और अब की सारी पार्टियां अलग अलग चुनाव लड़ रही है और सर्व समाज का यहाँ परिवर्तन चाहता है और परिवर्तन की लहर में बहुजन समाज पार्टी नंबर एक पे जा रही है।
आज मतदान का पहला चरण है, तो युवाओं से क्या कहेंगे?
बस युवा सब जानकार हैं। बहन कुमारी mayawati जी की जैसे ही सरकार बनती है, बहन कुमारी mayawati जी कोई घोषणा नहीं करती हैं, तुरंत रोजगार हो जा, रोजगार देती हैं, गरीबों के लिए पट्टा देती हैं, ज़मीन देती हैं। अभी तो योगी सरकार है, गरीबों के लिए पाँच पाँच छः छः किलो राशन महीने में देती है और दौड़ाती रहती है पूरे महीने भर। बहन जी की सरकार जनते बनती है, शिविर लगा के हाँ गरीबों के लिए पट्टा दिया जाता है, आवास दिया जाता है, जो भी शासन प्रशासन द्वारा ऊपर स्तर पे जो भी चीज़ें आती गरीबों तक पहुंचती है। ये पूरी जनता जाती है, पूरा पूरा प्रदेश जानता है।
चंद्रशेखर तो कहते हैं युवा हमारे साथ हैं।
चंद्रशेखर ख़त्म हो गए हैं। चंद्रशेखर अपने लालच में थे, वो जो है केवल नवयुवकों के साथ राजनीति कर रहे थे। नवयुवक जान गया है, नवयुवक कहीं भी किसी भी संगठन में हो, कहीं भी हो, पूरी तरीके से बहुजन समाज पार्टी के साथ है।
यहाँ पे सर्व समाज के लोग थे, जो चाहे ब्राह्मण समाज से हों, चाहे पाल समाज से हों, चाहे पासी बिरादरी से हों, वो सभी जो है बहुजन समाज पार्टी की सरकार को बनाना चाहते हैं।